Hello friends, this is our next tutorial related to website design आज का हमारा topic है website में table in stml तो इस पे हम सिखेंगे कि stml table कैसे create करते हैं तो पहले हम थोड़ा सा board page से देख लेते हैं उसके बाद हम proper इसे system पे देखेंगे कैसे work perform करेगा तो अगर हम table की बात करते हैं तो table जो होता है वो होता है collection of row and column अगर हम simple किसी एक table की बात करें मालुम मैंने एक table यह बनाई हुई है इससे मैंने element दिये है name row number branch इसमें name दे दिया मैंन row number 2 branch id row number 3 branch cs तो यह जो है यह पूरी यहां से यहां तक यह पूरी है क्या कहलाती है row कहलाती है यह होती है row यह भी एक row है और यह तीसरी row है और यह जो है यह कॉलम यह दूसरा कॉलम और यह तीसरा कॉलम है तो table अगर tag की बात करते हैं सबसे पहले अगर table tag की बात करते हैं तो table अपने में खुद एक tag होता है सबसे पहले table से start होगा उसके बाद row को define करने के लिए जैसे ये एक table row है तो row के लिए हम लोग क्लिकते हैं tr tag इसको बोलता है table row जो table के row को define करेगा इसके लावा third इसमें जो tag जो होता है बोलता है table heading जैसे name, branch and row number and branch ये जो है ये क्या heading है table के अंदर तो इनको हम define करेंगे t h के अंदर इसको बोलते है table heading इसके बाद next आता है हमारा t d जो actual data table में store होता है वो कहलाता है table data यानि ये एक data है ये दूसरा data तीसरा ये सब क्या है data है इसलिए इसको बोलते है table data तो ये main इसके tag है हमारे जो table में main tag यूज़ोंगे वो ही ये चार ही tag यूज़ोंगे अगर हम इस table को बनाने की courses करेंगे तो ये कैसे design होगा सबसे पहले हमारा stml उसके बाद और चीज़ आपको लगाना है नहीं लगाना है हम सीदे body से start करते है इसको body body के बाद यहाँ पर आएगा table अब table के बाद हमें यह border भी देना है कि border जो होगा कि size का होगा तो इसके लिए हम लोग यहाँ पर लिखेंगे border border required to जितना भी आपको picture में देने हैं वो देश सकते हैं नहीं भी देने हैं तो direct हम यहाँ पर जिसे मैं to लिख रहा हूं तो यह automatically to pixels जोगगा वो gain कर लेगा इसके अलावा next जो आएगा वो आएगा हमारा सबसे पहला हमारी table रो है फस्ट रो है तो हम लोग लिखेंगे आपर टी आर टी आर लिखा हमने यह वारी रो की बात कर रहा है जिसके अंदर यह सब क्या है table heading है यह टी एच है यह भी एक टी एच है और यह वी एक टी एच है तो हम लोग यहाँ पर जो लिखेंगे इसके बाद टी एच टी एच में पहली value आ जाएगे हमारी name और टी एच यहा हमने वहां दिया हुआ है और यह टी एच होगा है यह पर लोग जाएगा इसके बाद यह टी आर भी हमारा लोग जाएगा तो पहली रोग कंप्लेट हो जुकिए अब हम दूसरी रोग पर आ है तो फिर से टी आर स्टार्ट होगा उसके बाद यहां पर अब टी होगा table data यह समय तो जाल जाएगा जोलॉट जाएगा लावा यह टीर गया हो जाएगा सिके बाद मनट लियुख अःसे आपको जितनी भी तेनी हैं वह हम इस में एकसेस कर सकतें उसके बाद जिल्ट Entry довred जाएगा सिके बाद table भी हमारा क्या होगा यहाँ पर close हो जाएगा table close होने के बाद body close होगी और body close होने के बाद stml भी क्या हो जाएगा यहाँ पर close हो जाएगा तो यह इसका एक program design हो जाएगा इसके लावा आप चाहते हैं कि मैं दोनों यह दोनों column को combine करूं combine करके हम values में insert करें तो combine करने के लिए हम लोग जहां पर हमने ts लिखा होगा तो यह दोनों column को हमने combine करके एक ही column बनाना है तो उस condition में यहाँ पर क्या लखेंगे th के बाद th column span equal to 2 लिख देंगे यहाँ पर तो यह name के अंदर यह दोनों combine होके एक column बन जाएगा name के बाद यह system में देखेंगे अभी proper तरीके लिए तो आपको better तरीके से समझ में आ जाएगा ऐसी हम row को भी combine करेंगे इसमें उसमें row spam होता है spam row spam equal to जितने भी row हमें combine करने हैं वो हम इसमें लिखेंगे तो यह अभी system पे देखते हैं नेक्स system पे देख लेते हैं तो सबसे पहले हम लोग text editor को open कर लेते हैं इसमें हम new file करके यह फाइल कर लेंगे उससे सबसे पहले हमें क्या करना है तो save करना है तो save as करके जिस भी folder में आपको उसको save करना है तो आप वहाँ save कर सकते हैं मेरा desktop पे एक folder है html coding का तो मैं वहाँ पर इसे save कर लेता हूँ table.html से save कर लेता हूँ इसके बाद सबसे पहले हम वर्जिन को define करेंगे doc type html define करते हैं उसके बाद html को close कर देंगे उसके बाद हमारा head start होगा title start होगा title के अंदर जो भी हमें title लिखना है वो हम लिखेंगे title close होगा और उसके बाद हम क्या करेंगे head को भी close करने उसके बाद जो main work होगा वो body के अंदर हम access करेंगे इसके बाद body के अंदर हमें main बनाना है सबसे पहले table tag table tag बनेगा table tag एक close भी हो जाएगा उसके बाद next जो बनेगा table में सबसे पहले table row आती है तो हम लोग यहाँ पर जो बनाएंगे वो बनाएंगे tr तो यहाँ पर हम लिखेंगे tr और tr को क्या करेंगे close भी कर देंगे tr से जो भी हमने tr के अंदर first tr के अंदर th हम create करेंगे th मतलब table heading देंगे first first row के अंदर first जो column हम define करेंगे वो लिखेंगे तो यहाँ पर name लिखती है हमने table heading के अंदर दूसरा table heading हम define करते हैं और उसे close भी y其實 automatically हो जाएगा इसमेंять row number हम define कर लेते हैं इसके बाद next th हम start करते हैं वसेज हम क्या करते हैं は automatically call core close हो जाएगा और इसमें हम लोग क्या लिखते हैं branch लिख देए इसके बाद हम लोग क्या करते हैं इसको save कर लेते हैं and run कराते हैं रन कराने के लिए आपको उसी folder पे जाना है folder पे जाके आपको इसमें right click करना है अगर आपका browser नहीं दिख रहा है तो open with करना है browser पे open कर लेना है इसको browser पे जब यह open हो जाएगा तो हमारा जो है यह run होके हमें दिख जाएगा यह बन जाएगा बट इसमें अभी हमें proper इसका border ने दिख रहा है यह हमारा टाइटल उपर आगे तो border देखने के लिए हम लोग क्या करेंगे उस जो हमने टेबल बनाई है जो हम लोग टेबल बनाई है हम लोगोंने उसमें उपर जो लिख देंगे हम टेबल में जाके टेबल का border define कर देंगे border equal to जितना भी border हमें देना है तो पिक्चल में भी दे सकते हैं simple to भी हमने लिख दिया है तो यहां पर जो हो जाएगा यह border भी हमारा इसमें generate हो जाएगा यह अभी हमारी पहली रोग क्रियेट हुई ऐसी हम लोग बहुत सार इसमें रोग क्रियेट करेंगे तो दूसरी रोग हम क्रियेट कर लेते हैं टी के अंधर देंगे टीडी तो हम पो पी हमने कॉलम बनाए थे तो थीन हम यहां पर करेंगे हर इंसेर्ट करेंगे तो पहले यह दूसर डीडी इसमें हम रूगाइं बीकाइब कर सकते हैं उसको रिफ्रेस करके तो यह हमारा क्या हो जाएगा टेबल क्रियेट हो जाएगी इसके लावा आप इसमें कितने भी टीयार दे सकते हैं तो हम लोग एक और कॉपेस्ट कर लेते हैं तो यहां पर यहां पर मैंने थोड़ा थोड़ा डिफाइन कर दिया है तो ये बहुत सारी हमारी क्या हो जाएंगे इसमें, rows create हो जाएंगी, column तो हमारे तीन ही रहे इंगे, पर row हमारी बहुत सारी इसमें create हो जाएगे, उनके अंदर data जो हो जाएगा, वो store हो जाएगा, तो refresh कर ले दें इसको F5 से यह हमारा क्या हो जाएगा table create हो जाएगा जब table create हो जाएगा आप हम चाहा रहे हैं कि हम दो column को अगर combine कर दें तो उसके रहे हम लिख रहे हैं column span जिससे हमने यहाँ पर टू लिखाया तो यानि यह क्या करेगा दो column को combine कर देगा और एक ही column के अंद है तो अगर branch में भी अगर आपको कुछ data डालना है तो हमें फिर से यहाँ पर td में कुछ value क्या करने पड़ेगी insert करने पड़ेगी एक और value यहाँ पर हम फिर से आई टी लिख देते हैं और इससे run कराते हैं refresh करते हैं sorry यहाँ पर हम अभी हमने वो जो data था वो save नहीं किया इसले रिफ्रेस करके हमें दिखाया नहीं तो पहले हम save कर लेते हैं control ऐसे फिर से इसको refresh करते हैं तो refresh करेंगे तो यह आई टी हमारा वहाँ access जाएगा और नेम पर दो हमारे column जो है ने वो क्या क्या कर दी हैं ऐसी हम column की जिगों पर row को भी कर सकते हैं column span की जिगों पर row span यह हो सकता हमारा अगर आपको 2 row combine करनी है तो हम row span लिख देंगे और यह value क्या करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएंगी यहाँ पर 2 row अब combine हो गई यानि यह row number और कमल वाली एक बन गई है वहाँ पर name नाम से यह हमारी row design हो गई है तो इसे proper तरीक में से आप देख लें क्योंग पर उसे वाँ को परें जार हॉबसाぎ है वहाँ है वहर है तो हमारा एक बने होड़ को बासरा है जार हमारा आसरा कहें वहाँ दो फे र हो जो हम है है पर वह सित्मा उच्या हुआ के ठकला जाज़गागां है बहूँा हाँ ब요ल मुट्षव उख उजगर म करें हां